आज फैसला होगा मेहनत चितेगी या किस्मत दोस्तों आप अपनी राय कमेंट्स वोक्स में लिखिए एक तरफ हैं मेहनतिक अलाकार पावर स्टार पावन सिंग तो दूसरी तरफ हैं किस्मत के धनी परदीप पंडे चिंटू आज जो अवार्ड सो होने वाला है आई बी ऑम लोग यह बोल रहे हैं कि पावर स्टार पावन सिंग ही जीतेंगे लेकिन मैं आपको बताना चाहता हूं कि 2023 में 400 हुए है चारो अवार्ड सो के आयोजेक ये बूलते हैं कि हमारे अवार्ड सो बहुत बड़ा अवार्ड सो है तो इस चार जो अवार्ड सो हुए हैं उन में से तीन में बेश्ट एक्टर परदी पांडे चिंटू बने हैं परदी पांडे चिंटू किसमत के धनी इसलिए में बोलना चाहता हूँ क्योंकि भोचपुरी में बहुत से कलाकार है बड़े-बड़े कलाकार है बड़े-बड़े हिट फिल्में देती है लेकिन चार अवाट सो में से अगर तीन परदी पांडे चिंटू ने जीता है तो और अब दुबई में परदी पांडे चिंटू गए हैं, वहाँ पावर स्टार पवन सिंग भी हैं, तो दोनों में यह कड़ी टक्कर होगी, परदी पांडे चिंटू को अंदेखा नहीं किया जा सकता, जिसने तीन बेस टेक्टर के अवार्ड जीते हों, इसी साल में तो उसे अंदेखा नहीं किया जा सकता, हाला कि सब जानते हैं कि पावर स्टार पवन सिंग बहुत अच्छे कलाकार हैं, हिट फिल्में देती हैं, हिट गाने देते हैं, दूसरी तरफ किस्मत के धनी परदी पांडे चिंटू हैं, तो टक्कर तो मुझे लगता है, इन ही दोनों में हैं, के सारी लाल यादो इस रेस में बिल्कुल नहीं हैं, और भी बहुत से कलाकार गए हैं, लेकिन जो टक्कर होने वाली है, वो मेहनत और किस्मत की है, किस्मत जो साथ देरी है, वो है परदी पांडे चिंटू और मेहनती कलाकार आप जानते ही हैं, मैं मेहनती कलाकार इस उन्हें अंदेखा किया, यह मैं नहीं जानता इसा क्यों हुआ, लेकिन अब जो दुबई में आवार्ड सो हो रहा है, वहां बकाइदे ओर्टिंग हो रही है, कि ओर गिर रहे हैं, कि जिसको ज़्यादा ओर्ट मिलेगा, वो ही बेस्ट एक्टर का आवार्ड लेके जाएगा, तो मुझे यह लगता है कि परदीप, पांडे, चिंटू, किस्मत के धनी हैं, और पावर्श्टार, पावन सिंग, महनती कलाकार हैं, बहुत मैनत करते हैं, अपने फिल्मों के लिए, अपने गाने के लिए, तो देखते हैं कौन जिता है, महनती कलाकार, पावर्श्टार, या किस्मत के दनी पर्दिर पांडे चिन्टू